हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं कांग्रेस के नेता आलोक शर्मा। सबसे पहला सवाल सर मेरा, राहुल गांधी को जिस तरीके से थ्रेट मिली है उसके बाद कांग्रेस की तरफ से ये कहा जा रहा है कि आ, सरकार को इस पे कोई एक्शन लेना चाहिए।
देखिए, पूरी तरह से जिस तरह से एक पूर्व विधायक ने बीजेपी की मानसिकता को व्यक्त करते हुए बीजेपी ने बुलवाया है उनसे और जिस तरह की वो धमकी दी गई है, गृह मंत्रालय और दिल्ली पुलिस को तुरंत इस पर देखते हुए एक्शन लेना चाहिए, केस करना चाहिए और ऐसी धमकी आगे कोई ना दे इसकी तरफ पुलिस को पूरी सख्त कार्रवाई करनी चाहिए।
सर, दो दिन हो गए हैं इस बात को, लेकिन कांग्रेस की तरफ से कोई भी एक्शन नहीं लिया गया अभी तक।
नहीं, हम पूरा देख रहे हैं कि गृह मंत्रालय और दिल्ली पुलिस क्या करती है। मैंने स्वयं दिल्ली पुलिस को लिखा है कि आप इसके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई कीजिए। दिल्ली पुलिस एक्शन नहीं लेगी तो हम अगला, अपना अगला कदम लेंगे।
अरविंद केजरीवाल को आखिरकार सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल गई है, लेकिन उस पर भी कुछ शर्तें लगाई हैं। वही शर्तें हैं जो ईडी केस में लगाई थी, सीबीआई के केस में जांच जमानत मिलने के बाद उसमें भी शर्तें।
देखिए, सशर्त जमानत मिली है और जमानत मिलना जो है वो किसी भी न्यायिक प्रक्रिया का हिस्सा होता है। कांग्रेस पार्टी इसको न्यायिक प्रक्रिया के हिस्से के रूप में देखती है, इससे आगे कुछ नहीं देखती है। तो हम तो केवल ये उम्मीद करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जो मैटर चल रहा है भ्रष्टाचार का, सैकड़ों करोड़ का, उसके ऊपर तुरंत जल्द से जल्द सुनवाई हो, बहस हो, चार्जशीट फाइल हुई है और इसमें निर्णय जल्दी आए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो सके।
आखिरी सवाल मेरा ये है कि हरियाणा में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, दस साल से बीजेपी यहाँ पर काबिज है, लेकिन एक बार फिर से बीजेपी की तरफ से ये दम भरा जा रहा है कि इस बार का चुनाव भी बीजेपी के ही पाले में जाने वाला है।
तो बीजेपी ये थोड़ी ना कहेगी कि हम हार रहे हैं, वो तो हार ही रहे हैं, लेकिन आपको मीडिया के लोगों को थोड़ी ना कहेंगे ओपन में आकर। बीजेपी का जाना बिल्कुल सौ परसेंट तय है और उन्होंने मान लिया है। आज बीस से पच्चीस लोग दूसरी पार्टियों से विधायक और एक्स विधायक और तमाम लोगों को ज्वाइन करके तो टिकट दे रहे हैं। वो जिस तरह से साढ़े नौ साल के बाद एक मुख्यमंत्री को हटाया, हरियाणा को भ्रष्टाचार में, बेरोजगारी में, महिला अत्याचार में, किसान अत्याचार में नंबर वन बना दिया है। बीजेपी को इस बार हरियाणा की जनता हरियाणा से बाहर खदेड़ देगी।
चलिए, बहुत शुक्रिया। आलोक शर्मा हमारे साथ है, कांग्रेस के नेता, जिनको साफ तौर पर कहना है कि राहुल गांधी को जो थ्रेट मिली है उस पर कार्रवाई की जानी चाहिए और हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर भी उनका साफ तौर पर कहना है कि इस बार हरियाणा में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। कैमरामैन विनोद चौधरी के साथ नीतू गौरकेला, Navodaya Times, पंजाब केसरी।